Hello students, welcome to our channel Shweta study point. Students, आज का हमारा टॉपिक है प्राथमिक समूह की विशेषताएं। आज के हमारे इस वीडियो में हम प्राथमिक समूह की विशेषताओं के विषय में जानेंगे। तो आइए जानते हैं प्राथमिक समूह की विशेषताओं के विषय में। प्राथमिक समूह में पाई जाने वाली पहली विशेषता यह है कि प्राथमिक समूह में सदस्यों के मध्य शारीरिक समीपता पाई जाती है। अतः सदस्यों के मध्य निकटता और शारीरिक समीपता होना प्राथमिक समूहों की प्रमुख विशेषता है। प्राथमिक समूह के सदस्यों के मध्य शारीरिक समीपता होने के कारण ही इनके मध्य आमने-सामने के संबंध पाए जाते हैं, जिसके कारण प्राथमिक समूह के सदस्यों में अपनापन पाया जाता है। क्योंकि प्राथमिक समूह के सदस्यों में अपनापन पाया जाता है, अतः यह समूह अधिक स्थायित्व लिए होता है। दूसरे शब्दों में कहें तो प्राथमिक समूह स्थायी होता है। प्राथमिक समूह में पाई जाने वाली दूसरी विशेषता यह है कि प्राथमिक समूह का आकार लघु होता है। अधिकांश विद्वानों का यह मानना है कि प्राथमिक समूह के सदस्यों के बीच प्रत्यक्ष संबंध पाए जाते हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि प्राथमिक समूह के सदस्यों के मध्य आमने-सामने के संबंध पाए जाते हैं। इन विद्वानों का यह मानना है कि प्रत्यक्ष संबंध अर्थात आमने-सामने के संबंध तभी स्थापित हो सकते हैं जब समूह का आकार बहुत छोटा हो। अतः प्राथमिक समूह का आकार छोटा होता है। प्राथमिक समूह का आकार छोटा होने के कारण ही प्राथमिक समूह के सदस्य एक दूसरे से परिचित होते हैं, अर्थात एक दूसरे को अच्छी तरह से जानते हैं तथा एक दूसरे के समीप रहते हैं। प्राथमिक समूह में पाई जाने वाली तीसरी विशेषता यह है कि प्राथमिक समूह के सदस्यों के मध्य पाए जाने वाले संबंधों में घनिष्ठता पाई जाती है। दूसरे शब्दों में कहें तो प्राथमिक समूह के सदस्यों के मध्य पाए जाने वाले संबंध बड़े ही घनिष्ठ होते हैं, क्योंकि प्राथमिक समूह के सदस्यों के मध्य पाए जाने वाले संबंधों में निरंतरता और स्थिरता होती है। अतः इसी के कारण इन सदस्यों के मध्य पाए जाने वाले संबंधों में घनिष्ठता पनप जाती है। दूसरे शब्दों में कहें तो प्राथमिक समूह के सदस्यों के संबंधों में निरंतरता और स्थिरता होने के कारण इनके संबंधों में घनिष्ठता पाई जाती है, जो कि प्राथमिक समूह की एक प्रमुख विशेषता है। प्राथमिक समूह में पाई जाने वाली चौथी विशेषता सामान्य उद्देश्य है, क्योंकि प्राथमिक समूह के सदस्य समान उद्देश्यों के कारण ही परस्पर एक दूसरे से जुड़े रहते हैं। एक निवास स्थान और एक जैसी संस्कृति प्राथमिक समूह के सदस्यों में समरूपता भर देती है, जिसके कारण उनके उद्देश्य एक समान हो जाते हैं। प्राथमिक समूह के सदस्यों के एक समान उद्देश्य होने के कारण ही प्राथमिक समूह के सदस्य सबके हित की सोचते हैं। समान उद्देश्य के कारण ही प्राथमिक समूह के सदस्यों में त्याग और बलिदान की भावना जागृत होती है, जिसके कारण वे व्यक्तिगत स्वार्थ त्याग कर समूह के हित में कार्य करने को विवश होते हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि एक समान उद्देश्य प्राथमिक समूह के सदस्यों को अपना निजी स्वार्थ त्याग कर समूह के हित में कार्य करने को विवश करता है, जिसके कारण प्राथमिक समूह के सदस्य अपना निजी स्वार्थ त्याग कर समूह के हित में कार्य करते हैं। प्राथमिक समूह में पाई जाने वाली पांचवी विशेषता हम की भावना है। अधिकांश विद्वानों का यह मानना है कि प्राथमिक समूह एक लघु समूह है। कहने का तात्पर्य यह है कि अधिकांश विद्वान यह मानते हैं कि प्राथमिक समूह एक छोटा समूह है, जिसके कारण प्राथमिक समूह के सदस्यों के मध्य निकटता पाई जाती है। प्राथमिक समूह के सदस्यों के मध्य निकटता होने के कारण इनके मध्य पाए जाने वाले संबंध घनिष्ठ होते हैं। प्राथमिक समूह के सदस्यों के मध्य पाए जाने वाले संबंधों की घनिष्ठता उनमें हम की भावना का संचार कर देती है। अतः प्राथमिक समूह के सदस्यों में हम की भावना पाई जाती है, जो कि प्राथमिक समूह की एक प्रमुख विशेषता है। प्राथमिक समूह में पाई जाने वाली छठी विशेषता स्वाभाविक संबंध है, क्योंकि प्राथमिक समूह के सदस्यों के मध्य स्वैच्छिक संबंध पाए जाते हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि प्राथमिक समूह के सदस्यों के मध्य पाए जाने वाले संबंध स्वतः उत्पन्न होते हैं, क्योंकि इन सदस्यों के मध्य पाए जाने वाले संबंधों की कोई शर्त नहीं रहती। दूसरे शब्दों में कहें तो प्राथमिक समूह के सदस्यों के मध्य शर्तों के आधार पर संबंध नहीं बनाए जाते। इन सदस्यों के मध्य पाए जाने वाले संबंध स्वाभाविक और प्राकृतिक होते हैं। प्राथमिक समूह में पाई जाने वाली सातवीं विशेषता स्वतः विकास है। अधिकांश विद्वानों का यह मानना है कि प्राथमिक समूह का निर्माण न होकर स्वतः विकास होता है। कहने का तात्पर्य यह है कि इसका निर्माण नहीं किया जाता, अपितु इसका स्वतः विकास होता है। इन विद्वानों का यह मानना है कि इनके निर्माण में कोई शक्ति या दबाव काम नहीं करता, बल्कि ये स्वाभाविक रूप से स्वतः विकसित हो जाते हैं। जैसे कि परिवार परिवार का निर्माण नहीं किया जाता, बल्कि परिवार स्वतः विकसित होता है। प्राथमिक समूह में पाई जाने वाली आठवीं विशेषता प्राथमिक नियंत्रण है, क्योंकि प्राथमिक समूह के सदस्य एक दूसरे से घनिष्ठ रूप में जुड़े रहते हैं, अतः इन सदस्यों के मध्य पारस्परिक जान पहचान होती है, जिसके कारण प्राथमिक समूह के सदस्यों के व्यवहारों पर प्राथमिक नियंत्रण बना रहता है।
जैसे कि परिवार में वृद्ध पुरुषों का भय ही बच्चों को गलत रास्ते पर जाने से रोके रखता है, ठीक उसी प्रकार प्राथमिक समूह के सदस्यों के व्यवहारों पर लगा हुआ प्राथमिक नियंत्रण प्राथमिक समूह के सदस्यों को दुर्व्यवहार करने से रोकता है। अधिकांश विद्वानों का यह मानना है कि प्राथमिक नियंत्रण के कारण ही प्राथमिक समूह का प्रत्येक सदस्य अवचेतन ढंग से प्राथमिक समूह के आदर्शों एवं नियमों का पालन करता रहता है। प्राथमिक समूह में पाई जाने वाली नौवीं विशेषता स्थायित्व है। अधिकांश विद्वानों का यह मानना है कि प्राथमिक समूह का विकास शनैः शनैः स्वतः होता है। कहने का तात्पर्य यह है कि अधिकतर विद्वान यह मानते हैं कि प्राथमिक समूह का विकास धीरे धीरे और अपने आप होता है, जिसके कारण प्राथमिक समूह की प्रकृति स्थायी होती है। दूसरे शब्दों में कहें तो प्राथमिक समूह के सदस्यों के मध्य पाए जाने वाले संबंध व्यक्तिगत और घनिष्ठ होते हैं। क्योंकि प्राथमिक समूह के सदस्यों के मध्य पाए जाने वाले संबंध व्यक्तिगत और घनिष्ठ होते हैं, अतः इसी कारण प्राथमिक समूह के व्यक्ति इन समूहों की सदस्यता छोड़ना नहीं चाहते, जिसके परिणाम स्वरूप प्राथमिक समूह में स्थायित्व बना रहता है। अतः स्थायी प्रकृति भी प्राथमिक समूह की एक प्रमुख विशेषता मानी जाती है। प्राथमिक समूह में पाई जाने वाली दसवीं विशेषता साध्य संबंध है। क्योंकि प्राथमिक समूह के सदस्यों के संबंध स्वसाध्य होते हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि प्राथमिक समूह में सदस्यों के ऊपर संबंध थोपे नहीं जाते, बल्कि स्वार्थपरता न होने के कारण इनके संबंध लक्ष्य और मूल्य समझे जाते हैं। अधिकांश विद्वानों का यह कहना है कि प्राथमिक समूह के संबंध साधन न होकर साध्य होते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो अधिकांश विद्वान प्राथमिक समूह में सदस्यों के मध्य पाए जाने वाले संबंधों को साधन न मानकर साध्य मानते हैं। स्टूडेंट्स, ये थी जानकारी प्राथमिक समूह की विशेषताओं के विषय में। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि आपको मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशंस मिल सके।